आज के इस वीडियो में इंट्रोड्यूस कराऊंगा आप लोगों को Promises से और हम लोग देखेंगे Promises क्या होती हैं। आप लोगों को इस वीडियो में Promises का एक बहुत ही बेसिक आइडिया मैं देने वाला हूं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, अब हम लोग Promises को देखने वाले हैं और Promises को ऐसे देखूंगा कि प्रॉमिस करता हूं कि आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने pyramid of doom already cover कर लिया था। प्रॉमिस आप लोग को मुझे बताना है, तो जल्दी Replit खोल लेते हैं यार और Replit में एक नई Repl बना लेते हैं। प्रॉमिस क्या है? नॉर्मल लैंग्वेज में हमारी डेली लाइफ में प्रॉमिस क्या होता है कि भाई किसी ने कसम खा ली, कह दिया आपसे कि भाई मैं ये करूँगा और वो करेगा। JavaScript में भी वही होता है यार। प्रॉमिस एक प्रॉमिस ऑफ कोड एग्जीक्यूशन है, ठीक है। अब यहाँ पर ऐसा समझ लो कि आप लोग रास्ते पे जा रहे हो, आपने टेलर को अपने कपड़े दिए, अब क्या आप वहाँ पे खड़े रहते हो जब तक वो आपके कपड़े ठीक कर रहा है या आपके कपड़े सिल रहा है? ऑब्वियसली नहीं, आप खड़े नहीं रहते हो, आप उसको देते हो, वो आपको प्रॉमिस करता है कि भाई मैं कल तुम्हें कपड़े सिल के दे दूंगा, तुम जा सकते हो और अपना काम कर सकते हो। फिर आप मिठाई की दुकान पे चले गए, आपने मान लो केक का ऑर्डर दे दिया वहाँ पर, और आपने बेकरी में बोला कि भाई मेरे, मेरा कल जो है मेरे भाई का बर्थडे है, ये नाम है उसका, केक पे ये छाप देना। वो कहेगा ठीक है। क्या आप खड़े रहोगे अगले दिन तक वहाँ पर? ऑब्वियसली not, आप अपनी ज़िंदगी कंटिन्यू करोगे। उसने आपको दे दिया एक प्रॉमिस और आप चले जाओगे आगे। तो JavaScript में भी ऐसे ही होता है कि आप एक कोड बोलते हो कि भाई ये कोड जो है चल जाना चाहिए, देखो देखो टाइम लगेगा चलने में। अब अगर आप या तो आप खड़े रहो, ठीक है, आप अपने सारे काम छोड़ दो और देखो केक बनते हुए, आप सारे काम छोड़ दो, कपड़े सिलते हुए देखो, नहीं देखना चाहोगे ना, आप चाहोगे अपनी ज़िंदगी कंटिन्यू करो। सारे काम के आपने ऑर्डर दे दिया, आपने जोमेटो पे ऑर्डर मार दिया, जोमेटो ने प्रॉमिस कर दिया आपसे कि आपका खाना आ जाएगा एक घंटे में, आप अपना काम करने लग गए, ठीक है। आपको फ़ोन लेके और उसको देखने की ज़रूरत नहीं है आपका खाना कहाँ तक पहुँचा। वैसे बहुत लोग देखते भी रहते हैं आधे एक घंटे तक कहाँ तक पहुँचा, बट आपको ज़रूरत नहीं है, आप अपना काम कंटिन्यू रखो, आपके दरवाजे पे आ जाएगा। सिमिलरली अमेज़न का भी ऑर्डर है, अमेज़न एक प्रॉमिस देता है आपको और कहता है कि भाई तुम्हारा ऑर्डर जो है मिल जाएगा, और मिल भी जाता है यार, ठीक है। क्या हमेशा मिलता है? मे बी कभी कभी नहीं मिलेगा, ठीक है, बट प्रॉमिस करता है अमेज़ॉन, ठीक है। JavaScript में भी ऐसे ही होता है, प्रॉमिस करता है। अब वो प्रॉमिस या तो आपकी जो है फुलफिल करी जाएगी या फिर आपकी जो प्रॉमिस है वो या तो रिजॉल्व होगी या रिजेक्ट होगी, ठीक है। फुलफिल लेकिन करी जाएगी। अब वो फुलफिल हो सकती है एज अ रिजॉल्व और एज रिजेक्टेड। नहीं आया समझ में? समझाता हूँ यार JavaScript के अंदर बहुत अच्छी तरह से समझाऊंगा आप लोगों को। और मैं नोड जेएस की Repl बनाऊंगा यहाँ पर, और यहाँ पर हम लोग, ये हमारा फिफ्टी फोर्थ वीडियो है तो मैं इसका नाम रखूँगा फिफ्टी फोर अंडरस्कोर प्रॉमिस, ठीक है। Let me check यार, फिफ्टी फोर्थ वीडियो ही है ना? हाँ, फिफ्टी फोर्थ वीडियो ही है। तो कुल मिलाकर हम लोग यही करेंगे जो हम डेली लाइफ में करते हैं, कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी चीज़ नहीं है, कुछ नया नहीं है यहाँ पर। तो introduction to Promises, the solution to the callback hell is Promises. अब सॉल्यूशन कैसे है ये कॉल बैक हेल का, वो हम आगे देखेंगे। अभी हम पूरा फोकस देते हैं प्रॉमिस को समझने में। Promise is a promise of code execution, simple सी बात भाई, ठीक है।
The code either executes or fails. In both the cases the subscriber will be notified. अब यार अगर आपके कपड़े नहीं सिल पाए तो आपको बता दिया जाएगा, टेलर आपको फ़ोन कर देगा कि भाई आपके कपड़े सिल गए, आके ले जाओ। जोमेटो आपको बोल देगा भाई आपका ऑर्डर दरवाजे पे आ जाओ, या आपका ऑर्डर नहीं आ पाया, सॉरी सर आपका ये ऑर्डर नहीं आ पाएगा, मैं कैंसिल कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। बिल्कुल उसी तरह JavaScript Promises में भी किया जाएगा। The syntax of a promise looks like this. आप इस तरह से एक नई प्रॉमिस बना सकते हो, ठीक है। तो एक नई प्रॉमिस बनाते हैं यहाँ पर और सिंपली यही वाला सिंटेक्स यूज़ करेंगे कि भाई, let promise is equal to new promise, function चलाएंगे, रिजॉल्व या रिजेक्ट में से एक चीज़ कॉल होगी, एंड that's about it यार, ठीक है, इतना ही है, ज़्यादा कोई लंबी चौड़ी चीज़ नहीं है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि भाई कंसोल डॉट लॉग हेलो, ठीक है, और इसके बाद मैं कहूँगा console dot log my name is John मान लो, ठीक है, ये लिख देता हूँ, क्या ही जाता, ठीक है। और अब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ सेट टाइम आउट, ठीक है, और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि जो सेट टाइम आउट है, यार ये क्या चल रहा है यहाँ पर, आ, हाँ ठीक है, इसको एक्सेप्ट करके इसको डिलीट करूँगा और यहाँ पर इसको फॉर्मेट कर दूँगा, ठीक है, और ये भी हटा दूंगा यहाँ से। अब देखो आप लोग यहाँ पर सेट टाइम आउट किया मैंने और एक सेकंड के बाद, मान लो दो सेकंड के बाद मैं हेलो इन टू सेकेंड्स यहाँ पर लिख रहा हूँ, रन करूँगा तो यहाँ पर hello my name is John और दो सेकंड के बाद हेलो इन टू सेकेंड्स आ गया, ठीक है। तो ये बात तो तय है कि ऐसा नहीं कि पहले ये चलेगा, ठीक है। मैं हेलो वन करूँगा, इसको हेलो टू करूँगा और इसको my name is hello three करूँगा। तो वन टू थ्री करके नहीं चलेगा, ये वन थ्री टू करके चलेगा। जैसे आप देख सकते हो वन चला, फिर थ्री चला, फिर दो सेकंड के बाद टू चल गया, ठीक है। तो सीरीज़ में तो ये रन हो ही नहीं रहा है। ये बात तो हमें पता है कि JavaScript एसिंक्रोनस इन नेचर होती है, सेट टाइम आउट आपका एसिंक्रोनस होता है। ऐसा नहीं कि सेट टाइम आउट आपने चला दिया तो रुक जाएगा कोड, यहाँ पर नहीं रुकेगा, कंटिन्यू होता रहेगा, ठीक है। और दो सेकंड के बाद ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से चलती है JavaScript. अब यहाँ पर देखते हैं प्रॉमिस क्या है। प्रॉमिस क्या है। अब मैं अगर यहाँ पर कुछ ऐसे कर दूँ, एक नई प्रॉमिस बनाऊँ, तो मैं कुछ ऐसे एक नई प्रॉमिस बना सकता हूँ। मैं लिखूंगा यहाँ पर let promise is equal to new promise, और यहाँ पर कुछ इस तरह से मैं रिजॉल्व और रिजेक्ट लिख दूंगा और इसके अंदर यहाँ पर मैं लॉजिक लिखूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर पता नहीं क्या क्या मुझे सजेस्ट कर रहा है यार, मैं यहाँ पर ना एआई मोड बंद करना चाहता हूँ, तो रेपलेट थोड़ी देर के लिए मुझे ये मैं कर लेता हूँ, आप ड्रीम इलेवन पे टीम बना लो, मैं इसके गोस्ट राइटर को ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। तो let promise is equal to new promise function resolve reject, ये कुछ इस तरह से सिंटेक्स होता है प्रॉमिस का। अब इसके अंदर मान लो मैं कुछ लिखूँ, ठीक है, इसके अंदर मान लो मैं लिखता हूँ अलर्ट, और लिख दूँ I am an alert in promise, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैंने ये एक नई प्रॉमिस बना ली, मैंने इस तरह से नई प्रॉमिस बना ली, let promise is equal to ये। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं इस प्रॉमिस को रन कर सकता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर let promise is equal to new promise बनाई। अब मैं अगर इसको रन करूँ यहाँ पर तो आप देखो कि सबसे पहले तो मेरा हेलो वन आएगा, फिर मेरा हेलो थ्री आएगा, hello two in two seconds आएगा। अब प्रॉमिस किस तरह से काम करती है ये समझते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो कि फंक्शन के अंदर रिजॉल्व और रिजेक्ट ये दो मैंने आर्ग्यूमेंट्स दिए। ये JavaScript का इंजन ऑटोमेटिकली आप लोगों को प्रदान करता है। यहाँ पर ये दोनों कॉल बैक JavaScript इंजन आपको प्रदान करता है। अब आप क्या कर सकते हो, ये प्रॉमिस या तो रिजॉल्व हो सकती है या रिजेक्ट हो सकती है, ठीक है। इन दोनों में से एक चीज़ हो सकती है। अब ये अलर्ट मैं इसके अंदर नहीं लगाऊंगा, मैं सिंपली यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिख दूंगा रिजॉल्व और इसको रिजॉल्व कर दूंगा विद अ वैल्यू ऑफ 56, ठीक है। मैं इसको with a value of 56 resolve कर दूंगा, ठीक है। और मैं अगर यहाँ पर अलर्ट लगाऊंगा और यहाँ पर लिख दूंगा हेलो और इसको सेव करूँगा, तो इसको मैं जैसे ही रन करूँगा तो ये देखो यहाँ पर हेलो, हेलो वन और इसके बाद my name is hello three आ गया, ठीक है। तो, तो एक कोड जो है यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर मैं कुछ ऐसे करूँ प्रॉमिस, तब आपको देखने को मिलेगा हेलो, फिर इसके बाद हेलो वन, फिर my name is hello three और प्रॉमिस और इसकी वैल्यू 56 आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो प्रॉमिस क्या है? प्रॉमिस एक प्रॉमिस है कोड के चलने का, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत कंफ्यूजिंग ये लगता है लोगों को, और लोगों को लगता है कि यार कि क्यों यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही आपको पता चलेगा ये हम क्यों यूज़ कर रहे हैं, तब आप लोगों को चीज़ें आसान लगने लग जाएंगी, ठीक है। और प्रॉमिस के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक स्टेट होता है और एक रिजल्ट होता है। अब अगर यहाँ पर मैं प्रॉमिस को प्रिंट करूँ, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से करूँ कंसोल डॉट लॉग प्रॉमिस और इसको मैं रन करूँ, तो आप लोग यहाँ पर देखोगे कि इसकी जो वैल्यू है वो कुछ इस तरह से प्रिंट हो रही है। अब मैं नोड जेएस एनवायरनमेंट में हूँ, ये बात आप लोग याद रखना। अगर आप लोग ब्राउज़र में इसी चीज़ को रन करोगे, जैसे मान लो मैं अगर इसको यहाँ रन करता हूँ, अगर मैं इसी चीज़ को यहाँ पर रन करता हूँ और मैं एंटर मारता हूँ, तो देखो सबसे पहले हेलो आ गया, क्योंकि जो मेरी प्रॉमिस है उसने इसको रन किया और फिर ये रिजॉल्व हो गई विद अ वैल्यू ऑफ 56, ठीक है। ओके किया मैंने तो हेलो वन प्रिंट हुआ, फिर मेरा my name is hello three print हुआ जो कि यहाँ पर है। फिर क्योंकि मैंने यहाँ पर सेट टाइम आउट लगा रखा था दो सेकंड के बाद ये प्रिंट हो गया मेरा, बट उससे भी पहले मेरी प्रॉमिस प्रिंट हुई जो कि फुलफिल्ड हो चुकी थी जब तक, और उसकी वैल्यू 56 थी। तो प्रॉमिस के अंदर दो प्रॉपर्टीज़ होती हैं, एक स्टेट और एक रिजल्ट, ठीक है। लेकिन आप directly promise dot state promise dot result नहीं कर सकते, ये आपको अनडिफाइंड रिटर्न करेगी। बट प्रॉमिस ऑब्जेक्ट जो है उसके अंदर दो प्रॉपर्टीज़ होती हैं, स्टेट और रिजल्ट। स्टेट इनिशियली पेंडिंग होती है, फिर या तो वो आपकी फुलफिल्ड हो जाती है या फिर रिजेक्ट हो जाती है, ठीक है। अब फुलफिलमेंट दो तरह से हो सकता है, या तो रिजॉल्व हो सकती है या फिर रिजेक्ट हो सकती है। रिजॉल्व हुई तो आपको वैल्यू देगी, रिजेक्ट हुई तो एरर देगी, सिंपल सी बात है। या तो जो कोड प्रॉमिस के अंदर था वो रन हो पाएगा या फिर वो नहीं हो पाएगा। अब Promises हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, मैं आप लोगों को एक हाई लेवल आइडिया देता हूँ, फिर अगले वीडियो में जो एग्जाम्पल है वो आपको समझा देगा प्रॉमिस क्यों यूज़ करते हैं। मुझे पता है ये वीडियो थोड़ा कंफ्यूजिंग है, बट अगला वीडियो जो है सब कुछ क्लियर कर देगा। मैं बताता हूँ आपको ये प्रॉमिस क्यों इस्तेमाल करते हैं। मान लो आप नेटवर्क कॉल्स कर रहे हो, ठीक है, मैं आपको एक स्यूडो कोड लिख के दिखाता हूँ जो कि आपको बहुत अच्छी तरह से समझाएगा कि प्रॉमिस को क्यों इस्तेमाल करना है, ठीक है। मान लो आप लोगों को fetch Google dot com home page ये करना है, फिर फेच मान लो हमारी डेटा एपीआई, ठीक है, data from the data API, ठीक है, फिर आपको करना है फेच, मान लो कुछ और फेच करना है, ठीक है, fetch pictures from the server, ठीक है, ये करना है। और उसके बाद आपको प्रिंट करना है डाउनलोडिंग, ठीक है, कुछ इस तरह से। अब आप चाहते हो कि जब ये चीज़ हो जाए तब अलर्ट आप करना चाहते हो Google dot com home page done, ठीक है, आप सारा स्टेटस अलर्ट करना चाहते हो मान लो, या कंसोल डॉट लॉग करना चाहते हो, ठीक है। तो आप ये चाहोगे ना कि यार ये चीज़ पैरेलली चले, ये चीज़ पैरेलली चले, ये चीज़ भी पैरेलली चले, और उसके बाद नीचे जो है आपकी रेस्ट ऑफ द स्क्रिप्ट चलती रहे, ठीक है, रेस्ट ऑफ द स्क्रिप्ट. तो आप ये नहीं चाहोगे कि ये ब्लॉक करके बैठ जाए आपके मेन थ्रेड को, क्योंकि ये काम, ये काम और ये काम तीनों पैरेलली किए जा सकते हैं। तो एक तरह से ऐसा समझ लो कि प्रॉमिस यूज़ करते हैं पैरेलल एग्जीक्यूशन के लिए, ठीक है। और पैरेलल एग्जीक्यूशन के लिए क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि ये चीज़, ये चीज़ और ये चीज़ को एक के बाद एक करने का कोई पॉइंट नहीं है। कोई पॉइंट नहीं है कि आप टेलर की दुकान पे 24 घंटे खड़े रहो, फिर आपका जब सूट सिल जाए अगले दिन आप लोग जाओ और उसके बाद आ, केक के बनने का इंतज़ार करो एक घंटे के लिए या फिर 24 घंटे के लिए, जितना भी टाइम लगता है उसको बनाने में। ऐसे नहीं करोगे ना आप, जाहिर सी बात है सब काम आप पैरेलल ही करोगे। केक का ऑर्डर भी दोगे, जोमेटो पे भी ऑर्डर दे दोगे अपना, अमेज़न पे भी ऑर्डर प्लेस कर दोगे, और अगले दिन आपको हो सकता है तीनों चीज़ें आपको फुलफिल होकर मिल जाए, ठीक है। तो आपके तीनों ऑर्डर जो है फुलफिल हो जाएंगे अगले दिन। अब वो रिजॉल्व हो या रिजेक्ट हो, ये आपकी किस्मत की बात है। हो सकता है आपके अमेज़न का ऑर्डर कैंसिल हो जाए, हो सकता है आपको कोई प्रॉब्लम हो, जोमेटो के ऑर्डर में आपका जो है मान लो नहीं आ पाया किसी भी रीज़न से, तो वो आपका रिजेक्ट हो सकता है। बट आप लोग उम्मीद ये रखोगे कि आपको रिजॉल्व होके मिले आपके सारे के सारे ऑर्डर्स, आपको सूट भी मिल जाए, आपको केक भी मिल जाए, सब कुछ मिल जाए, पैरेलल एग्जीक्यूशन चले। लेकिन यार ये पैरेलल एग्जीक्यूशन करते कैसे हैं, यही अगले वीडियो का मुद्दा है। आपको बताऊंगा डॉट then और डॉट कैच के बारे में, two of the most important methods. और जो भी कह रहा है पीडीएफ नहीं दी, मैं डाल दूंगा यार, आप बात तो सुनो मेरी पहले, आप कॉन्सेप्ट तो सीख लो, उसके बाद मैं डाल दूंगा। और ये पीडीएफ भी अपलोड हो जाएगी, तो बिल्कुल भी आप लोग इतने सारे कमेंट करके मुझे मत बताओ पीडीएफ नहीं डाली है, मैं डाल दूंगा यार, ठीक है, आप लोगों के लिए बनाई है मैंने। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आया प्रॉमिस क्या होता है। अब अभी एक बिगिनर अगर आप हो तो आपके दिमाग में मैं बताता हूँ क्या चल रहा है। आपके दिमाग में चल रहा है यार ये क्यों यूज़ कर रहे हैं प्रॉमिस, चल तो रहा था कोड हमारा अच्छा खासा, बताऊंगा क्यों यूज़ कर रहे हैं प्रॉमिस, अगले वीडियो में बताऊंगा। और प्रॉमिस नहीं होती तो हम क्या करते, देखो कॉल बैक से काम हो जाता है, लेकिन हम प्रॉमिस यूज़ करते हैं चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने के लिए, एसिंक अवेट सिंटेक्स को यूज़ करने के लिए, वो भी आने वाले वीडियोज़ में बताऊंगा। तो एक एक करके सारी चीज़ें आपकी क्लियर करी जाएंगी। अभी आप लोग JavaScript की Playlist एक्सेस कर लो, मुझ पर भरोसा करो, आने वाले वीडियोज़ में मैं सब कुछ क्लियर कर दूंगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.